Disbursement date का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Disbursement date का मतलब होता है संवितरण की तिथि या अदायगी तिथि, यानी कि जिस दिन कोई पेमेंट की गई है या कोई पेमेंट रिलीज़ की गई है तो उस डेट को Disbursement date कहते हैं। यानी कि मान लीजिए किसी को कोई स्कॉलरशिप मिलनी थी, वो जिस तारीख को दी गई, या कोई लोन किसी ने लिया था वो किसी को जिस तारीख में दिया गया, या किसी तारीख में किसी को सैलरी दी गई, यानी कि कोई भी पेमेंट जिस तारीख में की गई किसी को, उस तारीख को Disbursement date कहते हैं और उस पेमेंट को डिसबर्स करना कहा जाता है, यानी कि किसी को कोई पेमेंट करना, कोई अदायगी करना। तो जैसे कि अगर आप ये कहें कि ऋण वितरण की तिथि अगले सोमवार को निर्धारित है, तो आप कह सकते हैं the disbursement date for the loan is scheduled for next Monday. या अगर आप ये कहना चाहें कि समय पर भुगतान सुनिश्चित करने के लिए कृपया अपने कैलेंडर पर संवितरण तिथि नोट करें या अदायगी की तिथि नोट करें, तो आप कह सकते हैं please note the disbursement date on your calendar to ensure timely payment.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।